चूड़ियाँ ना सिर्फ रविंदर रैना डिजर्व करता है, डॉक्टर जितेंद्र सिंह और जुगल किशोर भी करता है। मैंने ये नहीं कहा अकेले रविंदर रैना को, इन तीनों को चूड़ी पहनाएंगे और ये सी I S F aspirant जो ये भी पहनाएंगे अगर इनका मसला हल नहीं होगा। ये बताइए इनने क्या किया? एल जी बी इन्हीं की थाली का चट्टा है और ये सारे अली बाबा चालीस चोर है। ये इन्होंने किया क्या कश्मीरी पंडितों के लिए? इन्होंने किया क्या माइनॉरिटीज़ के लिए? चिनाब बेल्ट के लोग आज आप डोडा किश्तवाड़ भद्रवाह जाइए, सड़कों की हालत देखिए। कुछ हमारे लीडर की पैंतीस ए को हाथ लगाओगे, तीन सौ सत्तर को हाथ लगाओगे तो हम बर्दाश्त नहीं करें, हम सड़कों पे आएंगे। आज वही भारतीय जनता पार्टी के गोद में बैठे हैं देवेंद्र सिंह राणा जी। वो चीज़ें हैं जिस देश का गृह मंत्री तड़ीपार हो, होम मिनिस्टर जो हमारे अमित शाह जी, वो एक तड़ीपार आदमी है, वो तो शायद आपको पता होगा। जिस देश का प्रधानमंत्री ऐसा हो जो खाली झूठ और झूठ झूठ और झूठ। रैना का आश्वासन सबको मिला, डॉक्टर जितेंद्र सिंह का आश्वासन मिला और हमारे नींद में सोए हुए जुगल किशोर शर्मा जी जो एमपी है उनको उन्होंने सिर्फ आश्वासन दिया।
आप देख रहे हैं Enquirer Today और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद जाफ़र। आपको याद होगा ये वही शख्स है जिसने एक बार कहा था कि मैं रविंदर रैना को चूड़ियां पहनाऊंगा क्योंकि वो बीएसएफ सीआईएसएफ का मसला हल नहीं कर रहे हैं। आज भी वो बीएसएफ और सीआईएसएफ वाले एहतजाज कर रहे थे कि जम्मू और कश्मीर पुलिस के ज़रिए उन्हें गाड़ियों में भरकर पुलिस स्टेशन पहुंचाया जाता है। हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर ऋषि जी, हम इनसे बातचीत करेंगे। ऋषि जी, आपको याद होगा आपने एक स्टेटमेंट में कहा था और मुझे भी आपने ये इंटरव्यू में कहा था कि मैं रविंदर रैना को चूड़ियां पहनाऊंगा अगर उन्होंने बीएसएफ और सीआईएसएफ का मसला हल नहीं किया।
बिल्कुल याद है, बिल्कुल।
वो लोग आज भी एहतजाज पर हैं, किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, ऐसी बात नहीं है कि मैं अपने स्टेटमेंट से हट गया, मैं आज भी अपने स्टेटमेंट में कायम हूँ। लेकिन आपको शायद ये भी याद होगा कि हमारे जो केंद्र मंत्री है ये डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उन्होंने उस टाइम आश्वासन भी दिया था कि इनकी बात करेंगे। इन जुगल किशोर जी ने भी कहा था हम इनकी बात करेंगे, रविंदर रैना जी ने भी कहा था इनकी बात करेंगे। लेकिन अब बताइए पानी सर से ऊपर हो चुका है। मैं आज भी अपने स्टेटमेंट पे कायम हूँ। चूड़ियाँ ना सिर्फ रविंदर रैना डिजर्व करता है, डॉक्टर जितेंद्र सिंह और जुगल किशोर भी करता है। मैंने ये नहीं कहा अकेले रविंदर रैना को, इन तीनों को चूड़ी पहनाएंगे और ये सी I S F aspirant जो ये भी पहनाएंगे अगर इनका मसला हल नहीं होगा। मैं आ, कुछ दिन और वेट करूंगा और आपके चैनल के माध्यम से ही आप लाइव देखेंगे। मैं चूड़ियाँ लेके जाऊंगा कार्यालय, और मैं पहले भी गया था लेकिन ये वहाँ मिलते नहीं है आपको। इनको तो पता है कि ये मुंह छुपा के भाग जाते हैं, इनकी आदत है, क्योंकि जब ये काम ही इन्होंने नहीं किया तो जनता से क्या फेस करेंगे, मीडिया से क्या फेस करेंगे।
तीन सौ सत्तर की मनसूखी के बाद तो बड़े बड़े दावे किए गए थे भाजपा की जानिब से कि जम्मू और कश्मीर में रोज़गार आएगा, जम्मू और कश्मीर में तरक्की होगी। क्या रोज़गार जम्मू और कश्मीर में आपको कहीं पर भी दिखा? क्या जम्मू और कश्मीर के नौजवान जो है आज भी सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं? किसी भी तबके को ले लो, वो सड़कों पर एहतजाज कर रहा है। किस तरह से आप देखते हैं और क्या कहना चाहेंगे भाजपा सरकार से?
देखिए, भाजपा एक ऐसी सरकार है जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ आश्वासन हमें दिया, चाहे S C, S T, O B C, Chenab belt, चाहे कश्मीरी मुसलमान, कश्मीरी पंडित, सबको इन्होंने झूठे आश्वासन, एक लॉलीपॉप दिया कि हम अच्छे दिन लाएंगे, हमें सरकार में लाओ डेली वेजर्स को पक्का करेंगे, हमें सरकार में लाओ पंडितों को हम घर वापसी देंगे, पंडितों को उनका हक देंगे, पंडितों को ज़मीन देंगे, पंडितों को घर देंगे, माइनॉरिटीज़ को देंगे, पीओ के रिफ्यूजीज़ को हक देंगे। लेकिन हक किसी को नहीं मिला। लॉलीपॉप ज़रूर सबको मिला, रविंदर रैना का आश्वासन सबको मिला, डॉक्टर जितेंद्र सिंह का आश्वासन मिला और हमारे नींद में सोए हुए जुगल किशोर शर्मा जी जो एमपी है उनको उन्होंने सिर्फ आश्वासन दिया, उन्होंने चिनाब बेल्ट के लोगों को, उन्होंने हमारे रजौरी पूंछ के लोगों को आश्वासन दिया और कुछ भी नहीं। आज हम अपने आप को ठगा महसूस कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी की वजह से आज हम ठगा महसूस कर रहे हैं। हमें लग रहा है कि हमारे साथ जुल्म हुआ है, हमें लग रहा है कि हमारे साथ गलत हुआ है। आज कश्मीरी पंडित को बत्तीस तैंतीस साल हो गए रिफ्यूजी रह रहे, भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया मुझे बताइए। आप खुद अक्सर जगती जाते हैं, कैंप्स में जाते हैं, वहाँ कंडीशन देखिए, इनको लगता है बस हम भाषण दे रहे हैं त्रिकुटा नगर से अपने हेड ऑफिस से और बस हो गया। मुझे बताइए इनने क्या किया? एलजी भी इन्हीं की थाली का चट्टा है और ये सारे अली बाबा चालीस चोर है ये। इन्होंने किया क्या कश्मीरी पंडितों के लिए, इन्होंने किया क्या माइनॉरिटीज़ के लिए, चिनाब बेल्ट के लोग। आज आप डोडा किश्तवाड़ भद्रवाह जाइए, सड़कों की हालत देखिए, गाँव की हालत देखिए, लोगों की गरीबी देखिए, कश्मीर के मुसलमानों की हालत देखिए, कश्मीर के युवाओं की हालत देखिए, जो ब्लाइंड हुए स्टोन पेल्टिंग से उनकी हालत देखिए, रोजगार नहीं है। साउथ कश्मीर कभी विजिट करके देखिए, शोपियान कली कभी विजिट करके देखिए, सोपोर विजिट करके देखिए, ग्राउंड रियलिटी आपको पता लगेगा कि कश्मीर में रियलिटी क्या है। चंद जो बिकाऊ जयचंद है, जो भाजपा में इस टाइम लीडर है कश्मीर के, वो कश्मीरियों को गुमराह कर रहे हैं, कश्मीरी मुसलमानों को गुमराह कर रहे हैं, कश्मीरी नौजवानों को गुमराह कर रहे हैं और खुद अपना पैसा कमा रहे हैं, अपने ऐशो आराम कर रहे हैं। केंद्र में बोर्ड मेंबर्स है, केंद्र में माइनॉरिटीज़ में है, केंद्र में दूसरे डिपार्टमेंट में है और खुद ये हमें सफ़र करवा रहे हैं। मुझे बताइए, जो कश्मीर में नागरिक है, जो कश्मीर में युवा है, उसको बोलते हैं भाजपा का झंडा उठा, तेरे को रोजगार मिलेगा, तेरे को बिजनेस मिलेगा, तेरे को योजनाएं मिलेंगे। कौन सी योजना आज तक मिली? मुद्रा योजना, आवास योजना, कौन सी योजना? योजना मिलती है तो भारतीय जनता पार्टी के लीडर्स को मिलती है। अच्छे दिन आते हैं तो भारतीय जनता पार्टी के लीडर्स के आते हैं। आप मुझे बताइए हमारे लिए कौन सी योजना है? चंद दिन पहले मैं सुन रहा था जो आपके ये खादी विलेज के बोर्ड की मेंबर, वो हिना भट्ट जी, वो कहती थी हमने जी स्कीम्स लाए हैं, हमने बहुत कुछ लाया। हिना भट्ट जी, आप मुझे एक चीज़ बताइए, आप खुद बैंक पे जाइए और पता करिए पॉलिसीज़ क्या है। आप तो लिख लेते हैं कि हाँ जी जाओ युवा, आपको रोजगार मिलेगा, आपको बिजनेस सेटअप मिलेगा। कौन सा सेटअप मिला मुझे बताइए? कुछ भी नहीं मिला, सब आश्वासन है, खोखले दावे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने हमें कहीं का नहीं रखा। आज जम्मू कश्मीर सफर कर रहा है भारतीय जनता पार्टी की वजह से। ये कहते थे कुछ हमारे लीडर की पैंतीस ए को हाथ लगाओगे, तीन सौ सत्तर को हाथ लगाओगे तो हम बर्दाश्त नहीं करें, हम सड़कों पे आएंगे। आज वही भारतीय जनता पार्टी के गोद में बैठे हैं देवेंद्र सिंह राणा जी। मैं याद दिलाऊं आपके पुराने स्टेटमेंट, आप कहते थे कि भारतीय जनता पार्टी ने हमें ठग लिया, भारतीय जनता पार्टी ने जम्मू कश्मीर का आईन छीन लिया, बहुत कुछ भाषण देते थे, लेकिन आज कहा गया आपके शब्द, आज भारतीय जनता पार्टी के गोद में बैठ गए अपने पावर के लिए या अपने स्कैंडल के लिए। आपने डोगरों को ठगा है, आपने पंडितों को ठगा है, आपकी सरकार को हम कभी माफ नहीं करेंगे।
ऋषि जी, मैं मजीद जानना चाहूँगा, जम्मू व कश्मीर में फिर से इक्यावन शराब की दुकानें खुलने जा रही हैं। पहले भी आपने देखा लोगों ने प्रोटेस्ट किए, जम्मू में रोज़गार तो, जम्मू व कश्मीर में रोज़गार तो नहीं आया, लेकिन शराब की दुकानें जो हैं वो ज़रूर खोली जा रही हैं जम्मू व कश्मीर में।
देखिए
क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये तो जायज़ सी बात है, जिन्होंने इलेक्शन में इनको सपोर्ट किया है, जिन्होंने इलेक्शन में इनको फंडिंग की है, जो इनके साथ चलते हैं, उनको मुनाफा तो पहुंचाना है। ये मंदिरों के शहर को आप शराब का शहर बना रहे हैं, मुझे बताइए। इन्होंने जो हमारे इनोसेंट लोग कश्मीर में, रूरल एरियाज़ में, चुनाव बेल्ट में जो गाँव के लोग हैं बेचारे मजदूरी करते हैं, उनको वहाँ ये शराब के ठेके खोल रहे हैं, उनको भी अब ये इसमें एडिक्ट कर रहे हैं। मुझे बताइए, इन्होंने कहीं का नहीं छोड़ना है। मैं कहता हूँ ये बिड जो होगी या जो भी लाइसेंस देंगे ये कैंसिल होनी चाहिए।
आप मुझे बताइए, ऑलरेडी इधर हद से ज़्यादा शराब की दुकानें खुली, आप तालाब तिलो चले जाइए, जानीपुर चले जाइए, वहाँ देखिए लोकल्टी का हाल क्या है, महिला आप चल नहीं पाती है, लेडीज चल नहीं पाती, शराबों की लाइन लगी होती है लोगों की वहाँ। मुझे बताइए चाहते क्या है? ये पेन पेंसिल की बात करते थे, कहते थे कलम देंगे, कॉपी देंगे, कंप्यूटर देंगे, और ये कहते शराब की दुकानें लो। इनको युवाओं का सोचना चाहिए या शराब दुकानों की सोचना चाहिए? किस युवाओं का ये बजाय ये कहे कि हम कलम हाथ में देंगे, हम आपको डेवलपमेंट देंगे, हम आपको रोज़गार देंगे, हम आपके लिए अच्छे अच्छे स्कीम्स देंगे, और ये कहते हैं शराब की दुकानें लो। हम इस पे कड़ा विरोध करते हैं, हम चाहते हैं जल्द से जल्द से कैंसिल हो ये ऑर्डर। अगर भाजपा के अध्यक्ष को अभी भी शर्म है, अगर भाजपा के लीडर्स को अभी भी शर्म है, तो ये कैंसिल ऑर्डर होना चाहिए विद इन डेज में।
आपने डेंटल सर्जन्स भी देखे होंगे जिनने डिग्रियां तो हासिल की, उनके नाम के पीछे डॉक्टर तो लग गया, लेकिन उनके लिए कोई वैकेंसी नहीं है, वो भी सड़कों पर आज एहतजाज कर रहे हैं। किस तरह से देखें?
देखिए, दो चीज़ें हैं। जिस देश का गृह मंत्री तड़ीपार हो, होम मिनिस्टर जो हमारे अमित शाह जी, वो एक तड़ीपार आदमी है, वो तो शायद आपको पता होगा। जिस देश का प्रधानमंत्री ऐसा हो जो खाली झूठ और झूठ, झूठ और झूठ, झूठ और झूठ बोलेगा, उस पर हम युवाओं का फ्यूचर क्या होगा मुझे बताइए। जब हमारी नीम ही खोखी होगी, जब हमारा जो स्टैंप है वही खोखा होगा, खोखला होगा, मुझे बताइए प्रधानमंत्री भी झूठा, होम मिनिस्टर तड़ीपार, मुझे बताइए राजनाथ सिंह बोल नहीं पाता है, तो आखिरकार करेगा कौन विकास हमारा? मुझे बताइए। हम युवा जो है पढ़े लिखे जम्मू कश्मीर में doctor, engineer, PhD, highly qualified MBAs है, टॉपर्स है, उनकी कंडीशन देखिए, उनने तो अब होप ही छोड़ दी है। एनएचएम एम्प्लॉयज़ की हालत देखिए, एसपीओज की हालत देखिए, डेली वेजर्स की हालत देखिए, आखिरकार ये कर क्या रहे? अब ये बोल रहे हैं कि हमारी सरकार आएगी सब कुछ होगा। पुरानी सरकारों की गलती है, यानी पुरानी सरकारों ने अगर उनको रोजगार दिया, चाहे डेली वेजर ही बनाया, तो क्या वो गलती है? मुझे बताइए, अगर साठ हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख डेली वेजर है, उनको रोजगार मिल रहा है, क्या वो गलती है? आप अगर नहीं, इस भाजपा की सरकार ने कितने डेली वेजर लगाए मुझे बताइए, कितने लोग बेरोजगार है? अगर डॉक्टर इंजीनियर घर पे बेरोजगार है, वो ड्रग्स की तरफ जा रहा है, आतंकवाद की तरफ जा रहा है, गलत एक्टिविटी की तरफ जा रहा है, उससे बेटर उसको नहीं है कि वो बिजी रहेगा एज ए डेली वेजर ही। लेकिन वो हक भी उनसे छीन रहे हैं, डेली वेजर्स को ब्लैकमेल किया जा रहा है। हमारी सरकार आएगी, आने वाले इलेक्शन में करारा जवाब जम्मू के युवा इनको देंगे। इन्होंने कश्मीरी पंडितों के साथ ठग, ठगा है, मुस्लिमों को ठगा है, सरदारों को, हर एक धर्म को।
जी, क्या लगता है कि जम्मू व कश्मीर में एक चुनी हुई सरकार होनी चाहिए जो जम्मू व कश्मीर के नौजवानों की बात करे?
बिल्कुल, जम्मू कश्मीर में आने वाले इलेक्शन में वो एमएलए, वो एमपी होना चाहिए जो हमारी बात करे, जो चुनाव बेल्ट के लोगों की बात करे, एससी, एसटी, माइनॉरिटीज़, कश्मीरी पंडितों की जो हमारे बात करे, हक की हमारी बात करे, ना कि ये भेदभाव करे कि मैं जो शेड्यूल कास्ट का काम करना है, शेड्यूल ट्राइब का नहीं करना है, मुझे पंडितों का करना है तो मुसलमान का ये नहीं करना है। आप आने वाले इलेक्शन में हम वो कैंडिडेट चुनेंगे जिसने हमारे लिए कुछ अच्छा किया, बेशक वो भाजपा से हो लेकिन जिसने काम किया हो। ऐसा तो अभी भाजपा में कोई मुझे नजर नहीं आ रहा है जिसने काम किया हो। विकास हुआ है भारतीय जनता पार्टी के लीडर्स का। और मैं आपकी चैनल के माध्यम से रिकॉर्डेड कहना चाहता हूं, जितने भाजपा के लीडर्स एमएलए बने हैं 2016 से, हर एक से प्रॉपर्टी का हिसाब मांगा जाए। आपकी चैनल के माध्यम से मैं बोल रहा हूं, एलजी साहब से गुजारिश कर रहा हूं, 2016 से अभी तक जितने मंत्री भाजपा के रहे, जितने भाजपा के ये रहे एमएलए रहे, सबका प्रॉपर्टी का एसेट्स का हिसाब मांगे, चाहे वो डॉक्टर जितेंद्र सिंह हो, चाहे जुगल किशोर हो, चाहे रविंद्र रैना हो, सबकी प्रॉपर्टी का एक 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 हिस्सा मांगे, उनके परिवार का भी और उनका दूध का दूध, पानी का पानी आपके सामने होगा। अगर कहीं नहीं क्लीन चिट मिली तो मैं आपके सामने चैनल के माध्यम से माफ़ी मांगूंगा।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो नाज़रीन, ये थे हमारे साथ इंजीनियर ऋषि जी, जिन्होंने मुख्तलिफ मसाइल को लेकर हमारे साथ बातचीत की और ये आज भी अपने उस स्टेटमेंट पे कायम है। इनका साफ तौर पर कहना है कि अगर उन्होंने मसाइल हल नहीं किए जम्मू व कश्मीर की यूथ के, तो ज़रूर मैं रविंदर रैना को चूड़ियाँ पहनाऊँगा। फिलहाल के लिए आप देखते रहिए Enquirer Today, अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त।